Hi guys welcome back to another video and आज की वीडियो में हमारे पास है हिफिन ब्रांड का ट्रैवल सीरीज का ट्राइपॉड। तो बेसिकली मेरे को ये हिफिन ब्रांड ने सेंड किया ताकि मैं इसको जेन्युइनली रिव्यू कर सकूं और मेरे को ओवरऑल ये ट्राइपॉड कैसा लगा आप तक शेयर कर सकूं। अब ओवरऑल इस ट्राइपॉड की क्वालिटी कैसी है और ओवरऑल किस तरह का ट्राइपॉड है, आइए देखते हैं आज की इस वीडियो में। तो सबसे पहले गाइस मैं आपको इस ट्राइपॉड के बारे में क्विक ओवरव्यू दे देता हूँ। तो ये ट्राइपॉड गाइस मैक्सिमम लोड 7 केजी तक उठा सकता है और इसमें मैक्सिमम हाइट है 4.95 फीट की और मिनिमम ऑपरेटिंग हाइट है 320 mm की, फोल्डेबल हाइट है, वेट इसका है 1.44 केजी और इसमें हमें बॉल हेड देखने को मिलता है जिसपे हम अपना कैमरा माउंट कर सकते हैं और इसके साथ हमें सेक्शन 4 जो है देखने को मिलता है। अब मैं गाइज आपको इसकी क्विकली अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ कि हमें बॉक्स में क्या-क्या देखने को मिलता है। तो जैसे गाइज आप बॉक्स को ओपन करते हैं, ओपन करते ही हमें सबसे पहले देखने को मिलता है कैरिंग केस, यानी कि जिसमें ट्राइपॉड है जिसे हम इजीली कहीं भी ले जा सकते हैं और ये है इसके अलावा इसका बॉक्स जिसको हम रखते हैं साइड में। तो इस बैग का बेसिकली कॉन्सेप्ट ये है कि अगर आप इस ट्राइपॉड को कहीं भी ले जाना चाहते हैं तो आप सिंपली इसको इस तरह से हैंग करके ले जा सकते हैं और ईजिली अपना शूट कहीं पे कर सकते हैं। एंड गाइज जैसे आप इस बैग को ओपन करेंगे, ओपन करते ही सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे ट्राइपॉड। तो ये है हमारा ट्राइपॉड। इसके अलावा हमें यहाँ पे देखने को मिलता है एक हैंडल जिसको हम इस पे अटैच कर सकते हैं। अब निकालते हैं ट्राइपॉड को इस पॉली बैग में से और जैसे गाइस आप इसको निकालेंगे तो अभी ये उल्टा फोल्ड हुआ पड़ा है क्योंकि ये पैक हो गया है। हमने इसको इस तरह से सीधा करना है। तो तीनों लेग्स को जब आप सीधा करेंगे तो ये अपने आप ट्राइपॉड की फॉर्म में आ जाएगा। पहले मैं आपको इसको सीधा करके दिखाया तो, तो जैसे ही हम सीधा करते हैं ये अब इस तरह से ट्राइपॉड बन चुका है। मैं थोड़ा सा बैक होकर दिखाता हूँ आपको। तो इस तरह से अब आपको फ्रेम में पूरा दिख रहा होगा गाइस। एंड ये जो है यहाँ पे लॉक है, इसको मैं थोड़ा सा नीचे करूँगा तो ये नीचे आके पूरी ट्राइपॉड की फॉर्म ले लेगा। अब ये जो चीज़ आप यहाँ पे देख रहे हो गाइस, ये है इसका बॉल हेड जो कि कवर किया हुआ है इस पाउच से, जो कि इसके साथ में आता है ताकि जो है इस पर स्क्रैच ना लगे अगर ये हम वापस से रिवर्स फोल्ड करते हैं तो। तो इसको रिमूव करते गाइस ये है हमारा बॉल हेड जिस पे हम अपने कैमरा को माउंट कर सकते हैं और ये काफ़ी कॉम्पैक्ट है। इजीली गाइस आप अपने बैग में डाल के इसको कहीं भी ले जा सकते हैं और लाइट वेट है। एंड गाइस रही बात इस ट्राइपॉड को एक्सपेंड करने की, तो यहाँ पे सिंपली हमें जो है इस तरह से इसका लॉकिंग मैकेनिज्म देखने को मिलता है जिससे हम इसकी लेग्स को स्प्रेड कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है गाइज, यहाँ पे जो है इसके इस लॉक को इस तरह से घुमाना है और घुमाते गाइज आप इस तरह से खोलेंगे तो इसकी सारी लेग्स ओपन हो जाएगी। तो तीन लेग है इसकी और तीनों लेग को आप इस तरह से ओपन कर सकते हैं और फिर वापस से टाइट कर सकते हैं। तो ओवरऑल इसका मैकेनिज्म इस तरह से काम करता है और बिल्ट इन क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की, ऐसे नहीं कि आपको चीपर क्वालिटी का देखने को मिलेगा, क्वालिटी अच्छी है प्राइस के हिसाब से जो built in quality overall design है काफ़ी इंप्रेसिव है। एंड गाइस जो लोग इस ट्राइपॉड का प्राइस जानना चाहते हैं आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, वहां पे गाइस इसका एक्चुअल प्राइस है, क्योंकि प्राइस फ्लक्चुएट होते रहते हैं तो एक्चुअल प्राइस आपको वहां से पता चलेगा। एक बार गाइस आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर ले ताकि आपको वहां से आइडिया हो जाए कि इसका एक्चुअल प्राइस क्या है। अब guys as you can see मैंने ट्राइपॉड की पूरी लेंथ ओपन कर दी और मैं इसको यहाँ पे स्टैंड कर लेता हूँ और ये मेरी हाइट के ऑलमोस्ट आसपास आ रहा है, मतलब ज्यादा फर्क नहीं है। और गाइस अगर मैं इसकी हाइट को और भी एक्सटेंड करना चाहूँ तो मैं यहाँ से इसको लूज करके यहाँ से कर सकता हूँ और वापस टाइट कर सकता हूँ। अब ये और भी ज्यादा ऊंचा हो गया है। तो गाइज़ ये है इसकी मैक्सिमम हाइट जिससे गाइज़ आप जो है प्रॉपर शूट कर सकते हैं। ओवरऑल गाइज़ काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का ट्राइपॉड है, लेकिन इस ट्राइपॉड में एक खास बात और है जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो इस ट्राइपॉड में एक खास बात यह है जो कि इसे और भी ज़्यादा ट्रैवल सीरीज़ के लिए कॉम्पेटेबल बनाता है, वो है इसका Monopod डिटैचेबल। वो भी गाइज़ आपने क्या करना है, सिंपली इस लेग को इस तरह से इसको घुमाना है और जैसे गाइज़ आप इसको घुमाते रहेंगे तो इसका Monopod यानी कि जो लेग है ये बाहर आ जाएगी और इसे गाइज़ अब आप Monopod की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे गाइज़ आपको जो है स्क्रू लगाने का माउंट दे रखा है, यहाँ पे आप कोई भी ट्राइपॉड हेड या फिर कोई भी आप डिवाइस अटैच करना चाहे तो यहाँ पे कर सकते हैं और इस तरह से इसकी लेग को यहाँ से एक्सपेंड कर सकते हैं ताकि गाइज आप इसे Monopod की तरह इस्तेमाल कर सकें। और जैसे कि गाइज मैंने आपको बताया कि इस ट्राइपॉड का डिज़ाइन ट्रैवलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया हुआ है, तो गाइज आप इन ट्राइपॉड्स की लेग को काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंड कर सकते हैं, मतलब कि ब्रॉड एक्सपेंड कर सकते हैं। ये देखिए गाइज, मान लीजिए कोई ऐसा सरफेस है जहाँ पे मेरे को बहुत ही लो एंगल शॉट लेना है, तो मैं इस तरह से गाइज इसको इतना ज़्यादा ब्रॉड कर सकता हूँ और यहाँ से इसको ओपन करके इस तरह से लूज करके गाइज इसको एडजस्ट कर सकता हूँ। तो मान लीजिए मैंने इस तरह से इसको यहाँ पे टाइट किया, तो इस तरह से गाइज मैं इसको किसी भी सरफेस पर बहुत ही मिनिमम, बहुत ही लोअर हाइट पर जो है रख सकता हूँ। ये जो प्रॉपर सरफेस है बहुत ही लोअर हाइट का बन चुका है। अभी ये तो हो गई इसकी बिल्ट इन क्वालिटी या फिर डिजाइन की बात, लेकिन गाइज इसके बॉल हेड का भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है ट्रैवल ट्राइपॉड के पॉइंट ऑफ व्यू से। गाइज मान लीजिए आप किसी भी अनइवन सरफेस पर इस ट्राइपॉड को माउंट करते हो तो आप इजिली इस बॉल हेड को यहाँ से लूज करके गाइज अपने कैमरे को इजिली किसी भी एक्सिस में एडजस्ट कर सकते हैं, जिसकी मदद से आपको और भी आसानी रहती है कि आप अपने कैमरा को बिल्कुल प्रॉपरली बैलेंस कर सकते हैं। तो बॉल हेड इसमें तभी लगाया गया ताकि आप किसी भी तरह की वीडियोग्राफी या फिर फोटोग्राफी कर रहे हैं तो आप अनइवन सरफेस पर बहुत ही जल्दी अपने कैमरा को बैलेंस कर सकें। तो ओवरऑल गाइस प्राइस के अकॉर्डिंग मुझे ट्राइपॉड काफ़ी हद तक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट लगा, क्योंकि गाइस लाइट वेट है, हाइट अच्छी है, बॉल हेड है और Monopod भी इसके अंदर है, तो बहुत सारे फीचर्स हमें बहुत ही कम प्राइस में देखने को मिलते हैं। क्योंकि इस तरह के ट्राइपॉड यूजुअली गाइस काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव आते हैं, लेकिन इसका जो प्राइस है काफ़ी हद तक मिनिमम है, मतलब कि वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट हमें हिफिन ब्रांड की तरफ से देखने को मिलता है। ऐसा मेरा अपना ओपिनियन है, मतलब मेरे को पैसों के हिसाब से काफ़ी बढ़िया वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट लगा। इस वीडियो से गाइज आपको काफ़ी हद तक आइडिया हो गया होगा कि किस तरह का हमें ट्राइपॉड हिफिन ब्रांड की तरफ से देखने को मिलता है। एंड गाइज आप सभी के लिए एक बहुत ही बढ़िया गुड न्यूज़ है, अगर गाइज आप मेरे दिए गए Coupon Code SD5 को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर अप्लाई करेंगे उनकी वेबसाइट पर जाके, तो आपको एडिशनल 5% डिस्काउंट देखने को मिलेगा इस ट्राइपॉड पर। तो जो लोग ट्राइपॉड परचेज करना चाहते हैं इनकी वेबसाइट से परचेज कर सकते हैं और मेरे कूपन कोड से और भी अच्छा सेव कर सकते हैं। तो आई होप गाइज आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में।